नमस्कार, मैं हूं कोमल राव, आप देख रहे हैं NJP India. आप और हम लोकसभा के चुनाव परिणाम देख चुके हैं, लेकिन अभी कुछ बातें ऐसी भी हैं जो परिणाम के पीछे छुपी हुई हैं। आज हम बिना किसी भूमिका के बात करने जा रहे हैं अलवर लोकसभा सीट की। भाजपा उम्मीदवार भूपेंद्र यादव अलवर का चुनाव अड़तालीस हजार दो सौ बयासी वोटों से जीतकर दोबारा केंद्रीय मंत्री बन चुके हैं। राजस्थान कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को भी ये उम्मीद नहीं थी कि अलवर में उनकी पार्टी मामूली अंतर से पिछड़ रही है। कांग्रेस के उम्मीदवार ललित यादव को उम्मीद अवश्य थी, मगर भूपेंद्र यादव के कद के सामने यह नया खिलाड़ी मात खा गया। ललित को सबसे बड़ी उम्मीद मुंडावर विधानसभा क्षेत्र से ही थी, लेकिन सभी को आश्चर्य में डालते हुए भाजपा उम्मीदवार भूपेंद्र यादव मुंडावर से बढ़त लेने में कामयाब रहे। ललित ने तीन चार महीने पहले हुए विधानसभा चुनाव में मुंडावर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा उम्मीदवार मंजीत धर्मपाल चौधरी को तीस हजार से भी अधिक वोटों से हराया था। गृह क्षेत्र होने के कारण ललित को यहां से ही सबसे बड़ी जीत की उम्मीद थी, लेकिन विधानसभा चुनाव हारने वाले मंजीत धर्मपाल चौधरी ने अपने चुनाव से भी अधिक पसीना बहाकर असंभव को संभव कर दिया। पहले यह कहा जा रहा था कि मंजीत समर्थक जाट समुदाय के वोटर भी इस कारण कांग्रेस को वोट देंगे ताकि ललित यादव के चुनाव जीतने पर यहां उपचुनाव हो और उनका सजातीय उम्मीदवार मंजीत उपचुनाव जीत जाए। लेकिन मंजीत इस बात को जानते थे कि भूपेंद्र का मुंडावर से पिछड़ना न केवल उनकी राजनीति के लिए नुकसानदायक होगा, बल्कि एक गलत धारणा उनकी छवि को दागदार बना देगी। इसी डर के कारण मंजीत ने पूरा पसीना बहाया। वह अपनों के बीच पहुंचकर यह बात समझाने में कामयाब रहे कि भूपेंद्र यादव को वोट नहीं देने का मतलब होगा मंजीत चौधरी की राजनीति को हाशिए पर धकेल देना। यह बात मंजीत के सजातीय मतदाताओं को ही समझ में नहीं आई, बल्कि दूसरी जातियों के उन मतदाताओं को भी समझ में आ गई जो मंजीत के शुभचिंतक थे, उनके साथ थे। यही कारण रहा कि सबने मिलकर भूपेंद्र यादव को वोट दे दिया और जिस मुंडावर सीट पर खुद भाजपा अपने आप को सबसे कमजोर मान रही थी, उस सीट से तीन हजार से अधिक वोटों की बढ़त मिल गई। अगर ललित यादव अपना चार माह पुराना प्रदर्शन ही यहाँ दोहरा देते तो आज भूपेंद्र यादव की जगह वही सांसद होते, लेकिन मंजीत की मेहनत और भूपेंद्र यादव के माइक्रो मैनेजमेंट ने कांग्रेस को घर में घेर कर कमजोर कर दिया। अब पहले अलवर लोकसभा क्षेत्र की सभी आठ विधानसभा सीटों के परिणाम जान लें। भूपेंद्र यादव को किशनगढ़ बास से दस हजार पाँच सौ सात की, मुंडावर से तीन हजार आठ सौ बयालीस की, अलवर शहर से बावन हजार पाँच सौ तेईस की, तिजारा से पाँच हजार पिचासी की और बहरोड से इक्कीस हजार नौ सौ इक्यावन वोटों की बढ़त मिली। इसके विपरीत कांग्रेस के ललित यादव को अलवर ग्रामीण से पंद्रह हजार पाँच सौ तेरह वोटों की, रामगढ़ से दो हजार दो सौ चालीस की और राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ से अट्ठाईस हजार नौ वोटों की बढ़त मिली। बसपा उम्मीदवार फजल हुसैन ने भी यहां भाजपा को अप्रत्यक्ष रूप से मदद पहुंचाई। फजल ने कुल उन्नीस हजार एक सौ अठहत्तर वोट हासिल किए। अगर यही वोट कांग्रेस को जाता तो कुछ भी हो सकता था, तिजारा से बाबा बालकनाथ विधायक है। चुनाव प्रचार के समय बालकनाथ के मंत्री बनने की नहीं बल्कि सीएम बनने की चर्चाएं चल रही थी, लेकिन मोदी व शाह ने बाबा बालकनाथ सहित किसी भी यादव को भजनलाल मंत्रिमंडल में शामिल नहीं करवाया। निकट भविष्य में होने वाले विस्तार में अब बालकनाथ भी मंत्री बन सकते हैं। लेकिन एक बात जरूर कही जा रही है कि किशनगढ़ से चुनाव हारे रामहेत यादव और मुंडावर से चुनाव हारे मंजीत धर्मपाल चौधरी के अब अच्छे दिन आने वाले हैं। भाजपा की टिकट पर चुनाव हारे इन दोनों नेताओं ने भूपेंद्र यादव का दिल जीत लिया है। रामहेत में मंजीत ने जीत लिया भूपेंद्र का दिल, तो फिर आगे शायद सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी समीक्षा अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट कर कर भी जरूर बताएं। धन्यवाद।